भारतिय फिल्म में संगीत के बिना अधूरी हैं। तब ही तो फिल्मों में आवाज आते ही इंद्रसभा जैसे फिल्म बनी जिसमें 72 के करीब गाने थे। शुरुआत से लेकर आज तक फिल्म संगीत का स्वरूप जरूर बदला है मगर इस संगीत ने हर दौर के संगीत प्रेमियों को जुमने पर मजबूर किया है। और इसमें सबसे बड़ा योगदान है संगीतकारों का। शुरुआती दौर के कुछ संगीतकार ऐसे थे जिन्हो मत भूलेगा और चानल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें और नोटिफिकेशन बेल भी दबा लें ताकि हर नए वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे केशवराव भूले का परिवार यूं तो पुने से था मगर उनके पिता वामन अनंत भूले अमरावती में आकर बस गए थे और फिर वो बतौर असिस्टेंट इग्जेकिटिव इंजीनियर नौकरी करने लगे केशवराव भूले छे भाईयों में सबसे छोटे थे उनके जन्म से पहले ही उनके पिता का निधन हो गया था लेकिन उनके पिता को संगीत का बहुत शौक था और वो सितार बजाया करते थे शायद विरासत में वो संगीत केशवराव भूले को मिला अपनी स्कूली पढ़ाई पूरी करने के बाद केशव राओ भूले मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए मुंबई चले गए थे मगर वहाँ संगीत में ऐसे डूबे कि मेडिकल छोड़ कर थेटर में रुची रखने वाले एक सम्हू से जुड़ गए उसके बाद उनका इंटरस्ट इतना बढ़ा कि उन्होंने एक थेटर कमपनी शुरू की जिसका नाम था नाटे मनवंतर इसी कमपनी से अभिनेत्री लीला चिटनिस ने अपने अभिने सफर की शुरुआत की थी इस नाटक कमपनी का नाटक अंधालियांची शाला बहुत मशूर हुआ था जिसमें हिरोईन थी केशवराव भोले की पत्नी दुरगा केलकर जो शादी के बाद जोटसना भोले कहलाने लगी थी जोटसना भोले के गाए गीत और केशवराव भोले का संगीत इस नाटक के बाद रातों रात मशूर हो गया 1919 से 1930 तक केशवराव भोले ने बहुत सी विदेशी मूख फिल्में देखी थी और उनके साथ जो औरकेस्ट्रा प्ले होता था उसे वो बहुत ध्यान से सुनते थे वहीं से प्यानों को लेकर एक लगाव शुरू हुआ और जब फिल्मों में आवाज आई और उन्होंने फिल्मों में संगीत देना शुरू किया तो अलग-अलग इमोशन्स के लिए उन्होंने अलग-अलग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स का यूज करना शुरू किया जो उस समय एक नया प्रयोग था और संगीत को लेकर ज्यादतर प्रयोग उन्होंने प्रभात फिल्म कंपनी में किये जिस समय गोविंद्राव टेम्बे ने प्रभात फिल्म कंपनी छोड़ी उसी समय केशव राव भोले प्रभात से जुड़े हलकि इस से पहले केशव राव भोले एक मराथी और दो हिंदी फिल्मों में संगीत दे चुके थे उन्होंने ये महसूस किया कि चाहे हिंदी हो या मराथी उन दिनों फिल्मों में स्टेज के स्टाइल का ही संगीत सुनाई दे रहा था उन्हें लगा कि फिल्म बिलकुल अलग मीडियम है इसलिए यहाँ एकदम अलग स्टाइल का म्यूजिक होना चाहिए फिर उन्होंने प्रभात में नए एक्सपेरिमेंट्स करने शुरू कर दिये उन्होंने वहां के म्यूजिक डिपार्टमेंट को और बढ़ाया नए साजलाए और साजिन्दे भी साथी औरकेस्ट्रा को और ज्यादा प्रभावशाली बनाया प्रभात की ज्यादा तर मशूर फिल्मों में उन्हीं का संगीत था 1934 में आई अमरित मंथन में उन्होंने सामने बचते हुए संगीत के साथ ही कलाकारों के साथ रहरसल की और फाइनल शॉट्स भी लिये इससे कलाकारों के भाव और म्यूजिक का तालमिल बहुत असरदार रहा ये फिल्म कई मायनों में मील का पत्थर थी जिसने सिल्वर जुबली मनाई और ये पहली भारतीय टौकी थी जो पच्चे सफतों तक चली इस फिल्म में वसंद देसाई ने भी एक गाना गाया था अमरित मन्थन के बाद आई चंद्र सेना, राजपूत रमनी पर उनकी सबसे लोकप्रिय फिल्म थी 1936 में आई संथ तुकाराम जो केशवराव भूले के संगीत के लिए जानी जाती है संथ कवी तुकाराम के जीवन पर आधारित इस फिल्म के संगीत में उन्होंने खर्ताल, सारंगी, मृदंग, सितार जैसे वादे यंत्रों का प्रयोग इतनी सुन्दरता से किया कि इसके गीत घर घर में गुंजे पर ये फिल्म सिर्फ महराश्टु में ही नहीं बलकि पूरे देश में पसंद की गई, कलकत्ता में तो इसने गोर्डन जुबली मनाई 1937 की फिल्म कुंकु जो हिंदी में दुनिया ना माने के नाम से प्रदर्शित हुई, इस फिल्म में एक इंगलिश गाना भी था जिसे शान्ता आपने निगाया था इस फिल्म में केशवराव भूले ने बैग्राउंड म्यूजिक की जगा बैग्राउंड साउंड्स का इस्तेमाल किया, या नोखा प्रियोग भी पहली बार किसी फिल्म में किया गया था ये फिल्म अपने विशय कलाकारों के अभने और संगीत के कारण बहुत मशूर ही इसके बाद शान्ता आप्टे की गिंती चोटी की हिरोइन्स में होने लगी थी शान्ता आप्टे पर एक डिटेल्ड वीडियो है आप उसे देख सकते हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है इन फिल्मों के बाद माजह मुलगा, संथ ग्यानिश्वर, संथ सक्खू और दस बज़े जैसी फिल्मों में केशवरा भूले का संगीत कुंजा मगर 1944 की रामशास्त्री के बाद उन्होंने प्रभात छोड़ दिया और स्वतंत्रु रूप से संगीत देने लगे इस दौर की फिल्मों में तारमती, कुबेर, भागे रेखा और पारी जातक जो हिंदी में श्रीकृष्ण सत्यभामा के नाम से बनी थी शामिल है यही उनकी आखरी फिल्म भी रही बाद में उन्होंने बॉम्बे और इंडिया रेडियो की संगीत विभाग में बतौर चीफ काम किया केशव राओ भोले सापताहिक पत्र का वसुंधरा में एक लव्य नाम से समकालीन शास्त्रिय संगीत कारों पर समीक्षात्मक लेख लिखा करते थे बतौर क्रिटिक उनके आर्टिकल्स बेहत पसंद किये गए और वो एक किताब में संकलित किये गए अजाचे परसिद्धा गायग ये किताब पहले 1933 में प्रकाशित हुई थी फिर इसका एक एडिशन 1949 में संगीताचे मनकरी के नाम से निकाला गया केशव राओ भोले सुद्ध सारंगा पैन नेम से भी लिखा करते थे समय समय पर उनकी कई किताबे प्रकाशित हुई आवाजाची दुनिया, अस्ताई, वसंत ककाची पत्रे और 1964 में आई उनकी आत्म कथा, माजे संगीत, रचना और दिखदर्शन संगीत प्रेमियों के लिए ना सिर्फ उनकी फिल्में बल्कि उनकी लिखी किताबे भी किसी खजाने से कम नहीं है 23 माई 1896 को जन में केशव राओ भोले 10 सितंबर 1967 को इस दुनिया से कूच कर गए केशव राओ भोले पहले भारती संगीतकार थे जिन्होंने औरकेस्ट्रा की कॉम्पोजीशन्स में कई नए प्रियोग किये वहीं प्यानो, हवाइन गिटार और वॉयलिन जैसे वेस्टरन इंस्टूमेंट्स को उन्होंने एक साथ एक अलग रूप में पेश किया फिल्म संगीत में शुरुआत में जिस तरह की काम्या प्रियोग हुए उन्होंने ही आगे आने वाली पीड़ी को कुछ और नया करने की प्रेणना दी इसी वजह से आज भारत ये फिल्म संगीत इतना सम्रिद्ध हो पाया ऐसे में उन हस्तियों के योगदान को कभी नहीं भुलाया जा सकता जिन्होंने इसकी नीव डाली केशव राओ भोले उन में से एक